हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई यूटूब चनल फ्रेंड्स सबसे पहले तो रच्छा बंधन की हार्दिक सुख कामना है आल मेंबर्स को फ्रेंड्स रच्छा बंधन एक ऐसा पवित्रत्यवहार है जो भाई बहन के रिष्टे को और मजबूत बनाता है लेकिन फ्रेंड्स भाई बहन का रिष्टा एक ऐसा रिष्टा है ना कभी तूटा है ना कभी तूटेगा एक पवित्र रिष्टा है ये धागे का मतलब एक डोर में बध जाना एक रिष्टे में बध जाना तो friends ये प्यार भाई बहन का जो प्यार होता है ये अनमोल होता है ये ना कभी तूटा है ना कभी तूटेगा लेकिन बहुत कम लोग ऐसे जानते हैं कि ये राकी का तेवहार ये रक्षा बंधन क्यों मनाया जाता है कहां से स्टार्टिंग हुई रिजन क्या था स्टार्टिंग होने का इस वीडियो में क्लियर करूँगा उससे पहले भी पौराणिक कथाओं में भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अलग अलग तरीके से जो है राक्षा का तेवहार मनाया करते थे लेकिन मैं इस युक की बात कर रहा हूँ इसमें प्रचलित कब से हुआ स्टार्टिंग वहीं से हुई यह सारी चीज़े में बताऊंगा तो सबसे पहले रक्षा बंधन की हरदिक सुपकामना है फ्यूडियो को पूरा सेर कीज़ेगा ताकि हर लोग इस रक्षा बंधन क्यों मनाया जाता है रक्षा बंधन क्यों मनाया जाता है हर लोगों को यह पता रहे कि रक्षा बंधन क्यों मनाया जाता है ठीक है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ले चलता हूँ फ्रेंड्स ये हैं महा रानी ठीक है इनका नाम करडावती जी है करडावती था ठीक है ये मेवाड की रानी थी राना सांगा की पत्नी थी ठीक है मेवाड की रानी राना सांगा की वाइफ यानि पत्नी थी करडावती जी करडावती क पती राणा सांगा की मृत्ति के बाद गुजरात के बादसाह गुजरात के सासक अब्दुल जफर ने मेवाड पर आक्वन किया आक्वन करने के बाद वह मेवाड को हडपना चाते थे उसी समय रानी कड़ावती ने मुगर बादसाह हुमायू जी को मुगर बादसाह हुमायू को एक पत्र भेजती है उस पत्र में राखी का यानि रक्षा बंधन अटूट धागा करिश्ता भेजती है और मुगर बादसाह बहुत अच्छे धंग से बहुत क्रियोटिव धंग से वह इसको जो है लेते हैं और इस राखी को असेप्ट करते हैं मुगर बादसाह हुमायू और इस राखी का इस राखी का रिस्तावफ पूरे अठिशे धंग से निभाते हैं जिस तरह से एक भाई बहन का निभाना चाहिए जब जफर मिवाण पर अक्वन किया तब हुमायू करणावती का पूरे दारुमदार के साथ इनका साथ दिया और इस रिस्ते को और मजबूत बनाए यहीं से जब इस राखी का तेवार मनाना स्टार्ट हुआ कि एक मुशलमान होते हुए भी उनका अटूच धागा को असेप्ट किया और जफर के साथ पूरे अपने सेना को लेकर करणावती का साथ दिया यहीं से स्टार्टिंग हुई रक्षबंधन का तेवार मनाने का देखिए रक्षबंधन की कहानी क्या है रक्षबंधन एक एतिहासिक कहानी है रानी कड़ावती और हुमायू संब्राट से जुड़ी हुई है यहासा माना जाता है कि रानी कड़ावती हुमायू को राखी भेजी थी इसके बाद से तेवार को मनाने की परंपरा सुरू हुई रानी ने मुगल संब्राज को राखी भेज कर मदद की गुहार लगाई थी यह से मैंने आपको पहले ही बताया जिसके बाद हुमायू ने कड़ावती की मदद करने का फैसला किया मैंने पहले आपको बताया कि हुमायू रानी कड़ावती का पूरा मदद किया जिस तरह से एक भाई बहन का आल जीवन रक्षा करता है उसी तरह से इन्हों ने रक्षा ही किया यहीं से परमपरा सुरू हुई रक्षा बंधन का तेवार पौराड़ी कताओं में कुछ अलग मिलता है लेकिन अपने इस मुगर समराज यहां से माना जाता है कि परमपरा सुरू हुई थी ठीक है तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्यों मनाया जाता है जैहिंद वंदे मातर है